नमस्कार, एक बार पुनः हाजिर हूं मैं एक नए पाम की वीडियो के साथ आपके ही अपने चैनल GO vlogs पे। दोस्तों, मैं हूं भास्करानंद डोभाल और आप देख रहे हैं हस्तरेखा का ये अंक अपने ही यूट्यूब के चैनल GO vlogs पे। एक मेल हथेली है हमारे पास और हथेली का आकार यहाँ पे आयताकार दिखाई दे रहा है। निश्चित रूप से बोलने से या मस्तिष्क कार्य करने से करियर का मामला देखें तो आपका ज़्यादा काम चलेगा। शारीरिक मेहनत जीवन में कम बता रही है कि करियर का मामले में शारीरिक मेहनत आपको कम करनी पड़ेगी और इस चीज़ को डेफिनेटली वेरीफाई कर रही है आपकी जो है मस्तिष्क की रेखा, जो ब्रेन की रेखा होती है। यहाँ पे मस्तिष्क की रेखा पूरी तरह से जाती हुई इस प्रकार से एकदम निर्विरोध जारी है और आपके मध्य चंद्रमा पे समाहित हो रही है। क्रिएटिविटी बहुत अच्छी रहेगी और आपको निश्चित ही यहाँ पे एक चीज देखने को मिल रही है कि जीवन काल में यात्राओं का बहुत ज़्यादा लाभ मिलेगा या यात्राएं करने का ज़्यादा मौका मिलेगा। मनी करियर इस दिशा में आपका है कि आपको हर टाइम जो है स्थान बदल बदल के नौकरी करनी पड़ती है, एक जगह पे रह के नौकरी या काम नहीं करना पड़ता है। करियर का मामला आपको अलग अलग जगह दिखाता है, नौकरी करवाता है और जिससे क्रिएटिविटी बहुत ज़्यादा बढ़ जाती है, ये बता रहा है। दूसरी बात, हथेली की जिस प्रकार से आकृति है और साथ में मस्तिष्क की रेखा है, ये बता रहा है कि विवेकवान व्यक्तित्व है आपका, बुद्धिमत्ता वाला व्यक्तित्व है और हमेशा सकारात्मक सोचते रहते हैं और जीवन काल के लिए आप जो है बहुत सुंदर सुंदर योजनाएं बनाते हुए यहाँ पे दिखाई दे रहे हैं। जीवन के काल के लिए जो है बहुत अच्छी योजनाएं जो है यहाँ पे बनाते हुए दिखाई दे रहे हैं। और दूसरी बात, इस प्रकार की जीवन की रेखा, ये सॉरी मस्तिष्क की रेखा जिस भी व्यक्ति की होती है, निश्चित रूप से ऐसे व्यक्ति मस्तिष्क से कार्य करने वाले होते हैं। हम कह सकते हैं कि उच्च पदस्थ अधिकारी, सरकारी नौकरी या इससे संबंधित क्षेत्र में ऐसा व्यक्ति कार्य करने वाला होता है। और ये चीज तब बढ़ जाती है जब जो है हथेली के आकार भी इस प्रकार से हो, तो निश्चित रूप से आप कह सकते हैं कि ये व्यक्ति जो है राजयोग का भोग करेगा। राजयोग की उत्पत्ति हथेली में इसी को कहते हैं। अब एक चीज और है, जब हमने राजयोग कहा तो राजयोग को केवल दो चीजों से मिला के हो जाता है कि राजयोग बनता है? नहीं, इसमें एक चीज और देखिएगा जो हमारी पर्सनल रिसर्च है। यहाँ पे आपकी हथेली में वो फिट बैठ रही है। यहाँ पे जो आपकी सूर्य की उंगली है जिसको हम रिंग फिंगर कहते हैं, ये यहाँ पे आपकी तर्जनी जो उंगली है जिसे हम इंडेक्स की फिंगर कहते हैं उससे बड़ी है। निश्चित रूप से अच्छी खासी बड़ी है, चाहे थोड़ा हो लेकिन बड़ी है। और साथ में अगर आप देखें आपकी जो ये कनिष्ठिका उंगली है इसके पहले पौरवे तक पहुंच रही है और ये उंगलियां मध्य उंगली से जो मध्यमा है मिडिल फिंगर उससे छोटी है। जब हथेली में हथेली का आकार आयताकार हो और मस्तिष्क रेखा इस प्रकार से हो और आपकी सूर्य की उंगली बड़ी हो आपकी जो है इंडेक्स फिंगर से, और आपकी सबसे छोटी उंगली इसके पहले पौरवे तक पहुंच रही हो, तो ये राजयोग को जन्म देती है। बहुत सुंदर राजयोग को जन्म देती है ये। निश्चित तौर पे इसमें तो हंड्रेड परसेंट है, लेकिन 99.9% मामले में ऐसे व्यक्ति सरकारी नौकरी की प्राप्ति करते हैं या इससे संबंधित क्षेत्र में कार्य इनको मिलता है अपने जीवन काल में। अगर एक परसेंट किसी कारणवश ऐसे लोगों को सरकारी नौकरी या इससे संबंधित क्षेत्र में कार्य न मिल पाए तो ये लोग फिर बिजनेस में जाते हैं और व्यापार में उत्कृष्टता हासिल करते हैं। इनकी ये खासियत होती है। लेकिन आप यहाँ पे गजटेड ऑफिसर हैं और सरकारी योग आपको मिल चुका है, ये आपकी हथेली भी बता रही है और आपने भी बता चुके हैं आप भी, ये निश्चित है, छुपाना नहीं चाहिए चीज़ों को, ठीक है ना। ये अगर आप नहीं भी बताते तो भी जो है हथेली अपने आप बताती है। ये किसी के बारे में पता करना है ना तो बिल्कुल सिंपल तरीका है कि उसकी हथेली का आकार देखो और उसकी मस्तिष्क रेखा देखो, आपको पता चल जाएगा कि व्यक्ति अपने जीवन काल में मस्तिष्क से कार्य करने वाला होगा या उसका करियर बोलने वाला होगा या शारीरिक मेहनत करने वाला होगा, दौड़ धूप करने वाला होगा। ये उसकी हथेली के आकार मस्तिष्क रेखा से पता चलता है। अगर सरकारी नौकरी देखना है, इससे संबंधित क्षेत्र देखना है, तो उसकी जो है रिंग फिंगर और उसकी सबसे छोटी उंगली भी देख लीजिएगा, कनिष्ठा, अपने आप आपको हंड्रेड परसेंट आप उसको लिख के दे सकते हैं कि आप जो है सरकारी नौकरी की प्राप्ति करेंगे, आपका जो है राजयोग बन रहा है।
अब हथेली में एक चीज और देखते हैं, बहुत सुंदर है। देखो, धन देखना भी बहुत जरूरी है कि जीवन में धन योग भी है कि नहीं है। कई बार ऐसा होता है सरकारी नौकरी होते हुए भी, अच्छे राजयोग होते हुए भी धन की कमी आ जाती है किसी न किसी कारणवश। लेकिन हथेली में कैसा है धन योग ये बताते हैं। यहाँ पे आप देखिएगा सुंदर तरीके से जीवन की रेखा इस प्रकार से जारी है आपकी, उसके साथ ये आपकी मस्तिष्क की रेखा है और यहां से निकल करके आपकी जो है करियर और धन की रेखा, जिसको भाग्य की रेखा कहते हैं, ये जारी है। और यहाँ पे एक बहुत बड़ा धन का त्रिभुज बना रही है, इसको धन का त्रिभुज कहते हैं। ये एक्चुअल में धन का त्रिभुज यही होता है, Money triangle इसे ही कहते हैं, क्योंकि जीवन की रेखा एक स्तंभ है, मस्तिष्क की रेखा दूसरा स्तंभ है, धन और करियर की रेखा तीसरा स्तंभ है, ठीक है ना। और ये बन के त्रिकोण बना रहा है। अब ये कब से देखिएगा, शानदार ढंग से देखे, बयालीसवें वर्ष के बाद से, जीवन काल के बयालीसवें वर्ष के बाद से, और ज्यादातर इसमें निखार आ रहा है पैंतालीसवें वर्ष में, ठीक है ना। व्यक्ति जो है एक नहीं कई स्रोतों से धन कमाएगा, ये रेखा बता रही है कि बयालीसवें वर्ष के बाद से, और जो निखार आ रहा है वो पैंतालीसवें वर्ष से आ रहा है। व्यक्ति एक नहीं एक से ज्यादा स्रोतों से धन कमाएगा और धन में बहुत बड़ी समृद्धि हासिल करेगा। और जब इस प्रकार के लक्षण बनते हैं तो मन के अंदर एक भावना उठती है कि मैं करोड़पति बनूंगा या मैं धनाढ्य बनूंगा। ये भावना तब ज्यादा प्रखर होती है जब इनका प्रभाव ज्यादा पड़ने बैठ जाता है, ठीक है ना। यहाँ पे ये दिखाई दे रही है कि कहीं ना कहीं आपको अब समय आ गया है कि अचानक बहुत बड़ी जो है कहीं ना कहीं जो है तरक्की होने वाली है। क्यों? क्योंकि यहाँ पे एक चीज और दिखाई दे रही है, आपका जो अंगूठा है, ये अंगूठा बड़ा श्रेष्ठ अवस्था है इस अंगूठे की। अंगूठा क्या कह रहा है? एक तो कह रहा है अंगूठा कि सुखद जीवन जीने की चाह रखने वालों में से एक है और सुखद जीवन जीने के लिए प्रयत्नशील व्यक्तित्व आपका है, लेकिन तार्किक भी हैं आप, हर विषय पे तर्क भी करते हैं, ये बता रहा है। लेकिन एक चीज बहुत सुंदर बता रहा है आपका अंगूठा, यहां पे देखिए कहीं ना कहीं जो है तीन कट उभरते हुए दिखाई दे रहे हैं।
और ये कहीं ना कहीं 2022 तक, शुरू तक, शुरू से ही जनवरी फरवरी तक ये अपनी उदयमान या स्पष्ट अवस्था में आ जाएंगे और अपना फल देना भी शुरू कर जाएगा। अगर अंगूठे में तीन कट हो और स्पष्ट हो, साफ सुथरे हो, आप किसी भूख को भी कह सकते हैं कि आप जो है बयालीसवें वर्ष से, बयालीसवें वर्ष के बाद से अचानक जीवन में तरक्की करेंगे। और यहाँ पे ये अंगूठा यही दिखा रहा है कि अचानक जीवन में तरक्की मिलेगी, अचानक जीवन में तरक्की को दिखा रहा है। धन की जगह धन मिलेगा, प्रतिष्ठा की जगह प्रतिष्ठा मिलेगी, मान सम्मान, इन सभी चीजों में ये बढ़ोतरी को दिखा रहा है। और फिर आपके अंदर ये चीज दिखा रहा है कि निर्धनता आपके सामने नहीं टिकेगी, आपके जीवन से निर्धनता गायब, गरीबता आपके जीवन में कदम नहीं रखेगी। बयालीसवें वर्ष के बाद गरीबता भी गायब। लेकिन जब बुलंदियों पे ये रेखाएं पहुंचाने बैठ जाएगी, जो अभी का व्यक्तित्व है आपका नॉर्मल व्यक्तित्व है, लेकिन फिर ईगो प्रॉब्लम भी आनी शुरू हो जाएगी। इससे आपको थोड़ा संभल कर चलना चाहिए। उस समय बयालीसवें वर्ष के बाद जब बुलंदी शुरू हो जाएगी तो कहीं ना कहीं घमंड भी आपके अंदर आता हुआ दिखाई दे रहा है। लेकिन साथ साथ में धार्मिकता की ओर भी जो है कदम रखते हुए दिखाई दे रहे हैं। कहीं ना कहीं धर्म कर्म के कार्यों में भी बढ़ चढ़ कर हिस्सा लेते हुए दिखाई दे रहे हैं। दान पुण्य से समझ चीजों में ये अच्छा दिखा रहा है अंगूठा, और धन के लिए तो ये अंगूठा बहुत अच्छा है, जो आपके मन की इच्छा भी है कि मेरे पास अच्छा खासा धन है, धन हो जाए। बहुत सुंदर धन आपको बयालीसवें वर्ष के बाद जो है मिलता हुआ यहाँ पे दिखाई दे रहा है। बहुत अच्छी शख्सियत, सक्सेस मिलती हुई दिखाई दे रही है। व्यवसाय में अच्छा है, व्यवसाय की चीजों को दिखा रहा है, व्यवसाय में विशेष सफलता के योग को दिखाता हुआ दिखाई दे रहा है। कहीं ना कहीं जो है नौकरी के साथ साथ आप व्यवसाय में भी जाएंगे और व्यवसाय में जो है बयालीसवें वर्ष के बाद से, अभी नहीं, अभी बहुत ज़्यादा जो है कुछ नहीं दिखाई दे रहा है। अभी तो आपके मन केवल नींव आ रही है, विचार आ रहे हैं। आप अगर ज़्यादा ज़्यादा व्यवसाय में कदम रखेंगे तो उसकी नींव रख सकते हैं। अभी व्यवसाय नहीं है। बयालीसवें वर्ष के बाद आपके जीवन में व्यवसाय अच्छा है और वो बहुत अच्छा फलेगा फूलेगा पैंतालीसवें वर्ष से, ये भी यहाँ पे दिखाई दे रही है। तो कहीं ना कहीं जो है बहुत सुंदर यहाँ पे चीज़ें उभर कर आती हुई दिख रही हैं। अब ये तो रहा बहुत अच्छी चीज़। अब एक चीज़ आपकी जो है उसमें बहुत सुंदर दिखाई दे रहा है।
यहाँ पे आप देखेंगे शानदार तरीके से, देखिए एक रेखा यूं, एक रेखा यूं, करियर और धन की रेखा यूं, और ये कहीं ना कहीं बयालीस से पैंतालीसवें वर्ष के बीच बीच में, लगभग बयालीस से पैंतालीस के बीच में कभी भी आपको अपने घर का सुख प्राप्त हो जाएगा। आपको जो है अपने घर का सुख प्राप्त होता हुआ यहाँ पे दिखाई दे रहा है स्पष्ट अवस्था में। पैंतालीसवें वर्ष तक तो निश्चित तौर पे जो है घर की प्राप्ति हो जाएगी, घर की खुशियां आपको मिल जाएंगी। आपको प्राप्त होना ही होना है, ये आपकी हथेली दिखा रही है यहाँ पे। अब दूसरी चीज यहाँ पे देखते हैं, यहाँ पे मणिबंध देखें आप, बड़ी सुंदर मणिबंध है। यहाँ पे फोटो आपने पूरी नहीं ली, लेकिन मैंने दूसरे फोटो में देखी, तीन मणिबंध की रेखाएं हैं आपके मणिबंध में। और मणिबंध क्षेत्र में अगर किसी की भी स्पष्ट रूप से तीन रेखाएं दिखाई पड़ती हैं और ये रेखाएं किसी की साफ सुथरी हो, बहुत अच्छी हो, कोई भी रेखाएं इनको काट न रही हो या कटी फटी टूटी नहीं दिखाई पड़ रही है, तो ये निश्चय ही जातक को जीवन काल में सुख, समृद्धि और संपन्नता दिलाती हैं। अत्यंत श्रेष्ठ लाइन इन्हें कहते हैं, क्योंकि ये आपके पूर्व जन्म के उच्च कर्मों को भी दिखाती हैं कि व्यक्ति ने जो है पूर्व जन्म में बहुत उच्च कर्म किए हैं, जिससे उसको इस जन्म में अच्छी विद्या, और विद्या दो प्रकार की होती है, एक होती स्कूल और कॉलेज की विद्या, एक होती है आपकी जो है जिस क्षेत्र में आप कर रहे हैं, चाहे वो व्यवसाय है, नौकरी है, उसका नॉलेज आपको बहुत अच्छा होगा और अच्छा धन दिलाती है। तो धन के लिए भी अच्छा है ये रेखाएं, और विद्या के लिए अच्छी है, नॉलेज के लिए, और बता रही है आपने पिछले जन्म में उच्च कर्म किए हैं, तो ये भी बहुत सुंदर दिखाई दे रहा है। चाहे मणिबंध देखा, चाहे आपका हथेली देखा, आने वाला समय बड़ा सुपर है आपके लिए, बहुत सुंदर है। जहां धन का त्रिभुज बन रहा है बहुत श्रेष्ठ अवस्था में, वहां आपके जो है व्यवसाय के योग भी बनते हुए दिखाई दे रहे हैं। अब एक दो चीजें और देखें आप सुंदर तरीके से। एक तो यहां से देखेंगे आप, बहुत शानदार रेखाएं चलती हुई दिख रही हैं, सुंदर रेखाएं, मंगल की रेखाएं हैं। आने वाले समय में आपको दूसरों का सहयोग भी बहुत सुंदर रूप में, बहुत अच्छे रूप में मिलेगा। और ईश्वर की जो कृपा, भगवान शंकर और मां पार्वती की आपके ऊपर विशेष कृपा है, इस बात को भी जो है ये रेखाएं बता रही है।
और उसका आशीष भी आपको आपके जीवन में मिलने वाला है। समय आ गया है निकट। दूसरा, ये रेखाएं इंगित कर रही है प्रतिभा की कोई कमी आपके अंदर नहीं है, बुद्धिमत्ता की कोई कमी आपके अंदर नहीं है, सोचने और समझने की आपके अंदर विशेष रूप से अच्छी क्षमता मौजूद है और ऐसा व्यक्तित्व आपका यहाँ पे दिखाई दे रहा है कि जीवन काल में एक बार यदि कोई निर्णय ले लेंगे तो उसे अंत तक निभाने का सामर्थ्य भी रखेंगे। और ज़्यादातर जिनकी बहुत सुंदर स्पष्ट मंगल की रेखाएं होती हैं, ऐसे व्यक्ति जीवन काल में कोई एक उद्देश्य या एक लक्ष्य लेकर ही आगे बढ़ते हैं और जब तक उस लक्ष्य की प्राप्ति नहीं हो जाती ना, तब तक ऐसे लोग चाहे महिला हो या पुरुष हो, विश्राम नहीं लेते हैं जीवन में, यथावत ढंग से काम करते रहते हैं। आने वाले समय में ये रेखाएं बता रही हैं कि आपका व्यक्तित्व जो रहेगा वो बहुत ज़्यादा प्रभावशाली रहने वाला है, अच्छा खासा प्रभावशाली रहने वाला है और कहीं ना कहीं आपको अचल संपत्ति का लाभ भी मिलने वाला है, ये रेखाएं बता रही हैं। अब एक दो चीजें और आपकी हथेली में देखते हैं। एक तो देखेंगे आप कुछ रेखाएं जो है ऊपर की ओर जाती हुई दिखाई दे रही है इस प्रकार से, और एक से ज्यादा है। कहाँ जा रही हैं ये? ये जा रही है आपकी बृहस्पति पर्वत पे। ये प्रोग्रेस लाइन है। व्यक्ति जो है जीवन में बीच-बीच में प्रोग्रेस करता रहेगा, नई-नई चीजों को जो है करता रहेगा, जिससे जीवन में धन भी आए, प्रतिष्ठा भी आए, मान सम्मान भी मिले। और व्यक्ति के अंदर अच्छी राइटिंग स्किल्स है और उसके साथ-साथ लीडरशिप की क्वालिटी भी आपके अंदर बहुत अच्छी मात्रा में है, ये भी बता रही है। और स्पष्ट यहाँ पे जो है, यहाँ पे एक मछली का साइन भी बनता हुआ दिखाई दे रहा है और गुरु पर्वत पे मछली का चिन्ह दिन दूनी रात चौगुनी उन्नति की ओर इशारा कर रहा है कि आने वाले समय में दिन दूनी रात चौगुनी उन्नति होगी। लेकिन यहाँ पे ध्यान दे, यहाँ पे वर्तमान समय में आपका जो बृहस्पति का पर्वत है वो पर्वत बिल्कुल साधारण भाव में बैठा हुआ है। इसीलिए आपके मन के अंदर जो भी इच्छाएं हैं उनको आप कितनी भी पूरा करने की सोचो, अभी वो प्रैक्टिकल रूप से निखर कर नहीं आ रही है, अभी उसमें कार्य होना थोड़ा संशय दिखाई दे रहा है। क्यों? क्योंकि भाई आपका जो है बृहस्पति यहाँ पे अनुकूल अवस्था में नहीं है। तो बृहस्पति को अनुकूल करने के लिए मैं एक प्राकृतिक उपाय आपको दूंगा।
प्राकृतिक दूंगा, क्योंकि देखो हम जब प्रकृति से जुड़ते हैं, हमारे ग्रह नक्षत्र जब प्रकृति से जुड़ते हैं तब उसका ज़्यादा फायदा होता है, वो पावरफुल उपाय होता है, तो वही मैं आपको दूंगा। अब दूसरी एक चीज़ और देखते हैं, यहाँ पे आप देख रहे होंगे, यहाँ से जो है आपकी एक रेखा निकलती हुई सूर्य की ओर जा रही है। अगर ये स्पष्ट होती है तो ये एक चीज़ तो साफ कह रही है कि आपकी जो उन्नति होगी, अगर ये रेखा स्पष्ट होती है तो वो अपने घर से दूर ज़्यादा होगी, घर अपने जन्म स्थान में उतनी उन्नति नहीं दिखाई दे रही है। दूसरी, कुछ ऐसा काम आप करेंगे जिसके कारण आपको अपने देश से ही नहीं विदेशों से भी अच्छे खासे धन का आगमन होगा। ये रेखा ये बताती हुई यहाँ पे नजर आ रही है। दूसरा, अगर आप देखें इस रेखा से, खासकर जो है यहाँ पे जीवन की हृदय की रेखा भी है, एक तो त्रिकोण बन रहा है, अचल संपत्ति का लाभ। दूसरा जो है आने वाले समय में यहाँ पे एक त्रिभुज बन रहा है, मनी इसमें बुध का प्रभाव पड़ रहा है। तो अगर आप व्यापार करेंगे तो व्यापार में चौतरफा लाभ आपको होगा, चार भुजाओं से बना है तो चौतरफा लाभ होगा। तीसरी चीज अगर देखेंगे, यहाँ पे एक रेखा यूं जारी है और एक रेखा यूं आ रही है, अभी स्पष्ट नहीं बना, ये ध्यान रखिएगा, जब ये स्पष्ट बनेगा तभी फल देगा। यहाँ पे एक त्रिकोण बन रखा है, ठीक है ना। त्रिकोण का निशान होना व्यक्ति को बुद्धिमान बनाता है, ये चीज सबसे ज्यादा याद रखें। ऐसा जो व्यक्ति होता है कला का पारखी और सिद्धहस्त होता है। इस निशान का होना व्यक्ति के धनी होने की निशानी होती है, ये त्रिगुणात्मक फल देता है। एक सज्जन कल मुझे जो है व्हाट्सअप करके विशेष ज्ञान प्राप्त कर रहे थे कि मैंने एक भिखारी को देखा है और उस भिखारी की हथेली में त्रिभुज बने थे। उन सज्जनों को ये नहीं मालूम है कि त्रिभुज बनने से जो है कोई करोड़पति अरबपति नहीं बनता है। त्रिभुज का मतलब होता है जिस ग्रह पे बनता है उसके अनुरूप फल देता है। अगर सूर्य पे बना है तो निश्चित ही जो है वो फल देगा, लेकिन तब देगा फल जब सूर्य अपनी ऊर्जा उसको दे रहा हो और उस समय राहु की या शनि की स्थिति न चल रही हो या उसका बृहस्पति जो है प्रबल अवस्था में हो और जिस पर्वत पे बना हो उसके गुण पूर्ण रूप से उसमें आ रहे हो, तब जो है ये फल देता है। दूसरी बात है, आप कर्म कैसे कर रहे हैं। ये आपकी हथेली में कितने भी बड़े धन के चिन्ह बने, लेकिन आप लेटे लेटे कहे मेरे पास तो भाई राजा जैसे जीवन जीने वाले चिन्ह बने, मैं क्यों काम करूं, तो आपको कुछ नहीं मिलेगा।
क्योंकि हथेली में जो चिन्ह होते हैं वो केवल बताते हैं कि आपको इस रास्ते से जाना है और इस प्रकार का दृष्टिकोण रखना है अपने कार्य के प्रति। और जब आप कर्म करेंगे, कर्म प्रधान होता है, जब आप कर्म करेंगे तभी आपको ये चीज़ प्राप्त हो, होती है, होगी। और आप इस चीज़ के लिए कर्म करें। बहुत बड़े महाशय थे, बार बार कभी कभी वो भेजते हैं मुझे और अलग प्रकार के कुछ पूछते हैं। वो अपने को मुझे लगता है बहुत बड़ा जो है कुछ ज्ञाता समझते हैं। तो कुछ उनको हमारी जो परंपराएं हैं, जो वैज्ञानिक परंपरा है, हमारे ऋषि मुनियों ने जो हजारों सालों तक तपस्या की है और उसका निचोड़ जो निकाला है, उनको उस पर नहीं विश्वास। अगर वही चीज़ कोई अंग्रेजी में उनको कहे और उसका कोई मतलब भी नहीं होगा, वो जो है कहे कि डुबकी मार तो ऊपर की ओर बहेगा, तो वो व्यक्ति जो है डुबकी मार लेगा, चाहे उसके बाद उसका जीवन ही ख़त्म हो जाए। तो ऐसे कई लोग बहुत स्मार्ट रहते हैं, उसको छोड़ते हैं, चलते हैं हथेली पे। हथेली में त्रिभुज बन रहा है, सूर्य अभी जो है यहाँ पे ऊर्जा नहीं दे रहे हैं। यदि सूर्य क्रिया द्वारा आप सूर्य को ठीक कर लेते हैं और सूर्य ऊर्जा दे देती है और निश्चित तौर पे जो है धन की स्थिति बहुत अच्छी रहेगी और ज़्यादातर मामले में अपनी सभी इच्छाओं की आप पूर्ति कर लेंगे। दूसरी बात, यहाँ पे एक चीज़ बहुत सुंदर तरीके से देखिएगा, थोड़ा देखने की कोशिश करिएगा, ये ज़्यादा वो तो नहीं हो रहा है। एक, दो और ये, और यहाँ पे भी जो है कहीं ना कहीं से ये रेखा जा रही है, तो एक जो है चतुर्भुज भी यहाँ पे बन रहा है। अब प्रैक्टिकल शास्त्र तो कुछ और कहता है, लेकिन प्रैक्टिकल रूप से जिस भी हथेली में मैंने ये देखा है चतुर्भुज, ऐसा व्यक्ति निश्चित तौर पे जो है अपने जीवन में धन, मान, यश, पद, प्रतिष्ठा पाता ही पाता है। लेकिन ऐसा व्यक्ति व्यापार में अगर जाए तो मल्टीपल सिटी का व्यापारी होता है, लेकिन तब होता है जब सूर्य अपने प्रबल अवस्था में हो। अभी आपकी हथेली में सूर्य ऊर्जा नहीं दे रहे हैं, तो इस बात का भी हमें ध्यान रखना चाहिए। अब दूसरी बात जो है हम यहाँ पे देखने की कोशिश करते हैं। अब सारे वर्ग चिन्ह हमने देख लिया, जहाँ भी देखो वर्ग, वहाँ वर्ग के चिन्ह जो है यहाँ पे बन रहे हैं, त्रिकोण बन रहे हैं, अच्छी चीज़ें हैं हथेली में। अब हथेली में जो है, जो आपके धन और करियर की रेखा है, ये यहाँ से निकलती हुई दिखाई दे रही है, ये भी बहुत अच्छी है, निर्विरोध जारी है। निश्चित ही हर जगह पे आपको भाग्य का अच्छा साथ मिलेगा।
करियर का मामला है या धन का मामला है, बहुत ज़्यादा डाउन नहीं जाएंगे, ऊपर जाएंगे लेकिन डाउन नहीं जाएंगे, चाहे करियर में हो चाहे धन में हो। और ऐसा व्यक्ति जो है निरंतर उन्नति करता है, चाहे धीरे धीरे करे लेकिन उन्नति करता है और एक सम्मानित जीवन जीता है। ये भी यहाँ पे दिखाई दे रहा है, क्योंकि मस्तिष्क शक्ति भी अच्छी है। अब एक रेखा जो है आपकी यहाँ से निकलती हुई दिखाई दे रही है, स्पष्ट नहीं हुई लेकिन यहाँ से आती हुई दिखाई दे रही है, तो कहीं ना कहीं ये रेखा जो है पैंतालीसवें वर्ष से भाग्योदय कराती है। तो पैंतालीसवां वर्ष जो है कहीं ना कहीं एक से ज़्यादा स्रोतों से धन का आगमन होगा, वो बता रहा है आपकी हथेली में। अब देखते हैं एक चीज नेगेटिव है आपकी हथेली में, उसको भी हम देखने की कोशिश करते हैं। यहाँ पे एक तो देखिएगा आप, वर्तमान समय में पूरी हथेली में जाल बना हुआ है, हस्तरेखाओं से जाल बना हुआ है, इसे अच्छा नहीं माना जाता है। यदि हथेली में जाल बनता है तो कहीं ना कहीं ये जीवन में उतार चढ़ाव ज़्यादा देता है। कहीं ना कहीं आपके जो कार्य होते हैं, आपकी जो डेवलपमेंट होती है, जो प्रोग्रेस होती है, वो पूर्ण रूप से नहीं हो पाती है। ये उसमें तीव्र गति से रोक लगाने का कार्य करता है। आपके अंदर बहुत अच्छी इच्छाएं होती है, एक सकारात्मक दृष्टिकोण होता है और उन योजनाओं को इम्प्लीमेंट करने का जो है आप रास्ता भी खोजते हैं, लेकिन वो रास्ता नहीं मिल पाता है। धन भी अच्छा आता है, लेकिन हथेली में धन उस प्रकार से न तो सेविंग हो पाता है न टिक पाता है। खर्चीला स्वभाव होता है या खर्चा ज़्यादा आ जाता है। जीवन में सब कुछ होते हुए भी वो निखार नहीं आता है। कहीं ना कहीं जो है व्यक्ति जो है रेंगता रह जाता है, चीज़ों में उलझ जाता है, इस चीज़ को ये दिखाता है। और व्यक्ति की जो इच्छा होती है करोड़पति बनने की, एक धनाढ्य बनने की, उस इच्छा की पूर्ति में ये बाधक होती है। तो इसके लिए मैं कुछ क्रियाएं दे रहा हूं, विशेषकर सूर्य क्रिया सभी क्रियाओं में सबसे बड़ी होती है। उसके बाद योग और ध्यान क्रिया होती है, और ये आप कहीं पे भी कर सकते हैं। जरूरी नहीं है अपने घर में मंदिर में करें या घर के मंदिर में करें या बहुत बड़ी पूजा पाठ करके करें। किसी की नौकरियां ऐसी होती हैं कि वो व्यक्ति, जैसे हमारे फौजी भाई हैं, अगर उनको मैं जो है बोलूं कि ये करो वो करो तो वो थोड़ी करेंगे, उनके पास समय ही नहीं है। लेकिन योग ध्यान क्रिया वो पाँच मिनट कर सकते हैं, कहीं पे भी खड़े होके, खड़े खड़े होके कर सकते हैं, बैठ के कर सकते हैं, सूर्य क्रिया कर सकते हैं।
तो ये क्रियाएं वैज्ञानिक हैं, इनको मैं दूंगा आपको, सूर्य क्रिया दूंगा और एक जो है योग और ध्यान क्रिया दूंगा, उसी से आपकी जीवन में निखार आ जाएगा और निश्चित रूप से ये नेगेटिव ऊर्जा अपना घर छोड़ देगी। अब थोड़ा सा जो है रेखाओं के ऊपर चलते हैं, आपकी रेखाएं क्या कह रही हैं। यहाँ पे देखिए, आपकी हृदय की लकीर इस प्रकार से जाती हुई और सीधा सीधा आचार्य बृहस्पति से युक्ति बना रही है। ये अत्यंत श्रेष्ठ है, बहुत श्रेष्ठ रेखा है ये आपकी हथेली में। थोड़ा सा ये एक तो सुबह उठते ही धन कैसा कमाया जाए इस और ज्यादा ध्यान दिला रही है। दूसरी बात है अपनी पर्सनालिटी को कैसे निखारा जाए, ठीक है ना, इस और भी बहुत ज़्यादा जो है ये सुबह सुबह ध्यान दिला लेती है। तीसरा, हल्के रूप से कामुकता भी दे रही है और रहनी भी चाहिए व्यक्ति के अंदर। लेकिन दूसरी चीज़ है कि केवल अपना स्वार्थ या अपने परिवार के स्वार्थ के लिए सोचने वाला व्यक्तित्व नहीं दे रही है, बल्कि सबके लिए सोचने वाला व्यक्तित्व ये रेखा दे रही है, ये योग दे रहा है। साथ में जो है नॉलेजेबल व्यक्तित्व दे रहा है, बुद्धिमान वाला व्यक्तित्व दे रहा है और तेजस्वी बना रहा है। प्रेम के मामले में भी सर्वश्रेष्ठता हासिल होगी। निश्चित तौर पे जिसको भी प्रेम करेंगे, वास्तव में प्रेम करेंगे, अपने हृदय की गहराई से करेंगे। लेकिन स्वाभिमान के गुण भी आपके अंदर है और इस स्वाभिमान के गुण के कारण कई बार जो है अभिमान का पुट भी आता है, लेकिन उससे कोई जो है दिक्कत नहीं दिखाई दे रही है। जो मन से आपका साथ निभाता है, आप भी उसका साथ अंत तक निभाएंगे, ये योग बता रहा है। निर्मल हृदय का व्यक्तित्व है। अभी भी जिस प्रकार के साइन आपकी हथेली में बन रहे हैं और खासकर जो है बयालीसवें वर्ष के बाद जो तरक्की के योग बन रहे हैं, अगर आपका सूर्य भी बलिष्ठ हो जाता है और ये नेगेटिव ऊर्जा आपके अंदर से हट जाती है और आप अपनी चीज़ों पे फोकस करते हैं, तो मान, पद और प्रतिष्ठा की प्राप्ति होने वाली दिखाई दे रही है। निश्चित रूप से कोई बड़ा पद आपको मिलने वाला है अगर ये चीज़ें हट जाती हैं नेगेटिव वाली, तो निश्चित ले लीजिएगा आप, आपको कोई उम्मीद हो ना हो, लेकिन बयालीसवें वर्ष के बाद अचानक कहीं ना कहीं तरक्की आपको मिलेगी और ऊंचे पद की आपको प्राप्ति होती हुई दिखाई दे रही है। दूसरी, ये योग कह रहा है, चाहे आप व्यापार करें, चाहे आप नौकरी करें, चाहे आप और काम करें, आना वाला जीवन जो है आपका एक श्रेष्ठ जीवन रहने वाला है, व्यतीत होने वाला है, ये यहाँ पे बता रहा है। बहुत सुंदर है। दूसरी बात देखें, मस्तिष्क रेखा के बारे में हमने बता दिया है। अब जीवन रेखा के ओर चलते हैं। जीवन रेखा आपकी इस तरह से जाती हुई और मोक्ष का जो ग्रह है, ज्योतिष में केतु इसे कहते हैं और इसे मोक्ष का कारक कहते हैं, मुक्ति का कारक कहते हैं। ये बहुत सुंदर ग्रह है। जबकि आपने ज़्यादातर पढ़ा होगा कि केतु और राहु जो है छाया ग्रह है, भौतिक रूप से ये नहीं दिखाई देते हैं, लेकिन साथ साथ में ज्योतिष में इसे मोक्ष का कारक माना गया है। अब जब जीवन की रेखा जो है मोक्ष के द्वार पे जाता है ना, तो व्यक्ति जो है अपने जीवन में हमेशा उच्च कर्म करता है और उस कर्म की वजह से जो उसकी अंतिम गति होती है वो केवल और केवल मोक्ष की प्राप्ति होती है। और ये अपने आप में जीवन का सबसे बड़ा बड़ी श्रेष्ठता है, सबसे बड़ा उच्च कर्मों में से एक कर्म है और ये जीवन की सत्यता है। कोई व्यक्ति मरते तो हजारों हैं, जीवन जो है जब हम जीवन लेके आते हैं तो उसके साथ अपनी एक्सपायरी डेट भी लेके आते हैं। हमें मालूम नहीं होती है कि हमारी एक्सपायरी डेट क्या है, लेकिन हम एक्सपायरी डेट भी लेके आते हैं। दूसरी बात, जैसे जैसे उम्र बढ़ती है व्यक्ति अध्यात्म की तरफ भी जाता है, ये भी रेखा बता रही है। तीसरी बात, ऐसे लोग जीवन में उन्नति तो करते हैं, लगातार भी करते हैं, लेकिन उतार चढ़ाव ऐसे लोगों को थोड़ा ज़्यादा झेलना पड़ता है। और कई लोगों को मैंने ऐसा भी देखा, इनका जो है तकरीबन तकरीबन चालीसवें वर्ष तक या पैंतालीसवें वर्ष कहीं ना कहीं छोटा मोटा एक्सीडेंट भी होता रहता है। इस चीज़ को भी ये दिखाती है। चौथी बात है, ऐसे लोगों की उन्नति अपने जन्म स्थान से दूर ज़्यादा होती है और यात्राओं का मौका इन लोगों को निश्चित रूप से मिलता है और कई बार ये लोग विदेश यात्राएं भी कर लेते हैं। ये जीवन की रेखा बता रही है। लेकिन बहुत बड़ा कोई कष्ट, संकट या परेशानी वाली बात नहीं रहेगी, यहाँ पे आपकी जीवन रेखा बता रही है, क्योंकि आपकी जो है कहीं ना कहीं ये रेखाएं भी हैं। ये रेखाएं जहाँ बहुत अच्छी है वो कहीं ना कहीं जो है लापरवाही के गुण भी देती हुई दिखाई दे रही है। इससे आपको थोड़ा सा जो है सावधान रहना है। अब एक चीज और आपकी हथेली में है, आपकी जीवन की रेखा, आपके मस्तिष्क की रेखा, आपकी हृदय की रेखा, आपके करियर और धन की रेखा मिलके एक एम का अक्षर बना रही है। ये पूर्णता में नहीं है, इसलिए इसका ज़्यादा फलादेश तो नहीं है, लेकिन ये निश्चित बता रहा है कि आपके जो इष्ट देव हैं, पूर्व जन्म से आपने जिनकी भक्ति की है, जिनकी शरणागति आप रहे हैं, वो भगवान शिव शक्ति का जो है एक संगठनात्मक ऊर्जा लिंग है, ठीक है ना। भगवान शंकर जो त्रिपुरारी है और माँ आदिशक्ति जो इस चराचर जगत में प्राण देती है, वो आपके इष्ट देव हैं। जितना आप उनकी शरणागति जाएंगे, ध्यान योग क्रियाओं का जितना सहारा लेंगे, उतना आपके जीवन में प्रखरता आएगी, आपने आपके जीवन में यश की प्राप्ति बहुत अच्छी होगी। अब आपको कितनी यश की प्राप्ति चाहिए, कितना नेम फेम की प्राप्ति चाहिए, कितना आप जीवन में जो है विकास करना चाहते हैं, वो इस पे निर्भर करेगा कि आप अपने इष्ट देव के शरणागति कितना ज़्यादा जाते हैं। और मैं एक ध्यान क्रिया इनकी दूंगा आपको। आपको न तो पूजा करने की ज़रूरत है, न पाठ करने की ज़रूरत है, न माला जपने की ज़रूरत है। मैं आपको केवल एक ध्यान क्रिया दूंगा और ये आपके लिए बहुत सुगम रहेगी और जीवन में उस वस्तु की प्राप्ति हो जाएगी जो कभी आपने शायद सोची होगी, चाहे अध्यात्म जगत हो चाहे भौतिक जगत हो। आप करके देखिएगा मन से, और इसमें आपका मन बहुत जल्दी लगेगा, क्योंकि ये क्रिया बड़ी सरल है। ये क्रिया योग और ध्यान की क्रिया है। इसको करके देखिएगा, बहुत सुंदर जो है आपको जीवन में सफलता की प्राप्ति होगी, यश की प्राप्ति होगी। और जो ये नेगेटिव ऊर्जाएं हैं, जो ये असफलता है, ये आपके जीवन से निकल जाएगी। यहाँ पे आपकी हथेली चीज़ें बताती हुई नजर आ रही है। यहाँ पे आप देखेंगे एक छोटा सा जो है यहाँ पे जो है वर्ग बन रहा है और इस पे जो है चंद्रमा का प्रभाव पड़ रहा है। गंभीर व्यक्तित्व, दयालु वाला व्यक्तित्व, परोपकार की भावनाएं भी आपके अंदर हैं और कहीं ना कहीं जो है विषम से विषम परिस्थिति आने पर भी धैर्य न खोने वाला व्यक्तित्व भी आपके अंदर है। और कहीं ना कहीं रिस्क लेने की क्षमता, जोखिम उठाने की क्षमता भी यहाँ पे अच्छी खासी दिखाई दे रही है। अब यहाँ पे अगर अंगूठे को देखते हैं हम और इसके नीचे के भाग को देखते हैं, इसको शुक्र का पर्वत कहते हैं। कला है, सौंदर्य है, सुंदरता है, इन सब चीज़ों के लिए और एक सुखद जीवन के लिए हथेली में इसका पुष्ट और सुंदर होना बहुत ज़रूरी होता है। आपकी हथेली में शुक्र बहुत सुंदर रूप में उभरा हुआ है, तेजोमय अवस्था में है, आप तेजस्वी होंगे, आपकी पर्सनालिटी भी बहुत अच्छी होगी, आपका व्यक्तित्व भी बहुत सुंदर होगा और चेहरा भी अच्छा होगा। और जो सुंदरता है, जो आकर्षण का वाला पार्ट है, अपीयरेंस वाला, वो भी आपके अंदर विद्यमान होगा। इस शुक्र की वजह से आप हर प्रकार की जो परिस्थितियां हैं उनको हैंडल करने की क्षमता दिखा रहा है कि आपके अंदर है। आने वाले समय में जहां परिवार का सुख मिलने आपको जा रहा है, अभी तक क्या है कि परिवार से थोड़ा दूर दूर रहे होंगे, लेकिन आने वाले समय में शुक्र बता रहा है कि अब आपको एक्चुअल में परिवार का सुख मिलने जा रहा है कुछ समय बाद। और निश्चित ही जो है अपने को सज धज कर रखना, अपनी पर्सनालिटी पर ध्यान देना, भौतिक सुख सुविधाओं की तरफ ज़्यादा आकर्षित होना, ये चीज़ भी बनी रहेगी।
शुक्र आपका बहुत अच्छा है। अब यहाँ पे निम्न मंगल देखें तो कहीं ना कहीं थोड़ी सी हल्की मानसिक तनाव की स्थिति भी दिखाई दे रही है। किसी चीज़ को बहुत ज़्यादा सोच भी रहे हैं, विचार भी कर रहे हैं इस वजह से, और वो चीज़ जो है उभर कर नहीं आ रही इस वजह से, और डिसीजन लेने की क्षमता में थोड़ा असर है। लेकिन ऊपरी मंगल देखें तो जहां पराक्रम बहुत अच्छा दिखाई दे रहा है, उत्साह दिखाई दे रहा है, वहीं कहीं ना कहीं एनर्जेटिक स्वभाव भी दिखाई दे रहा है, नॉलेजेबल व्यक्तित्व तो है ही। लेकिन यहाँ पे आपके गुरु बृहस्पति साधारण भाव में बैठे हुए हैं, और जब ये साधारण भाव में बैठे हैं तो आपके अंदर भी साधारणता वर्तमान समय में दे रहे हैं, ठीक है ना। तो थोड़ा सा जो है जैसे अपने से बड़े हैं, चाहे वो उम्र में है या पद में है, उनका सपोर्ट मिलना थोड़ा कम रहेगा, और कार्य तभी आपके संपूर्ण होंगे, उभर कर आएंगे जब आपका बृहस्पति ठीक रहेगा। मान सम्मान हो, प्रतिष्ठा हो, धन हो, ठीक है ना। तो इसके लिए मैं दूंगा उपाय। यहाँ पे ये चीज़ ज़्यादा उभर गई है तो सुबह उठने में थोड़ा आलस्य ज़्यादा मिल सकता है, और यहाँ पे ये चीज़ बैठ गई है तो कहीं ना कहीं थोड़ा सा कामों में अड़चन आना, कई बार थोड़ा सा दुखी सा होना, या जीवन में सब कुछ है फिर भी वो खुशियाँ नहीं है जो वास्तव में होनी चाहिए, उसकी ओर जो है ये इशारा कर रहा है कि अभी समय लगेगा। हाँ, सूर्य आपका अभी बहुत डाउन स्थिति में है, और जब सूर्य डाउन होता है तो व्यक्ति के अंदर इच्छाएं तो बहुत होती हैं, उसको काम करना भी चाहता है, प्रयास भी कर लेता है और अपना सब कुछ लगा लेता है, लेकिन उसकी जो मेहनत है, जो परिश्रम है, पूरा श्रेय और पूरा क्रेडिट व्यक्ति को उसका नहीं मिल पाता है अगर सूर्य इस प्रकार से हो तो। व्यक्ति के अंदर जो योग्यता होती है, जो क्वालिटी होती है, चीज़ें इस तरह से उभर कर नहीं आ पाती हैं। नौकरी कर रहा हो, वास्तव में जो ग्रोथ एक्चुअल में मिलनी चाहिए वो ग्रोथ थोड़ी सी दूर रह जाती है, मिलने में एक कदम दूर रहे लेकिन रहती है। और अगर व्यापार कर रहा हो या सोच हो, उसमें बहुत ज़्यादा रास्ता नहीं मिल पाता है या वो विस्तार, वो फैलाव नहीं मिल पाता है। तो कहीं ना कहीं जो है आपको निश्चित तौर पे देखिएगा, सूर्य जो है बहुत महत्वपूर्ण है। आपके जो शारीरिक चक्र हैं, अगर वो सूर्य के चक्रों के साथ तालमेल में होंगे तो शारीरिक स्वास्थ्य बहुत अच्छा रहता है व्यक्ति का। खुशहाली है, उत्साह है, ऊर्जा है, इन चीज़ों की चिंता नहीं करनी पड़ती है, वे हमेशा व्यक्ति के साथ रहती हैं। और जब ये व्यक्ति के साथ रहती हैं तो व्यक्ति अपनी चरम सीमा पे होता है। और उसको देखना है कि हमारे शारीरिक चक्र सूर्य के चक्रों के साथ तालमेल में है कि नहीं है, उसके लिए हथेली का ये भाग देखना है। अगर ये अनबैलेंस है तो नहीं है, और अगर ये बैलेंस है तो ये है। और जब आपके शारीरिक चक्र सूर्य चक्र के साथ तालमेल में है तो आपकी शारीरिक सेहत बहुत अच्छी रहने वाली है, ये कंफर्म है। आपका मानसिक संतुलन परफेक्ट है, ये भी कंफर्म है, और आपका जीवन सहजता से चलेगा, ये भी कंफर्म होता है। तो इसके लिए आपको ये सूर्य का पर्वत देखना है। मैं आपको सूर्य क्रिया दूंगा, इसको करिएगा। बुध देखें, बुध आपका अच्छा है, सुंदर है एकदम, इसमें कोई कमी नहीं है, अनुकूल है। चंद्रमा भी आपका बहुत सुंदर है। जैसे जैसे उम्र बढ़ती जा रही है, आगे का समय आता जा रहा है, वैसे वैसे हार्मोनल सिस्टम और भी अच्छे होते जा रहे हैं, क्रिएटिविटी बढ़ रही है, मन मजबूत अवस्था में दिखाई दे रहा है, सकारात्मक दृष्टिकोण दिखाई दे रहा है, और कहीं ना कहीं जीवन काल के लिए बहुत सुंदर योजनाएं बनाते हुए भी दिख रहे हैं। निश्चित तौर पे जो है बयालीसवें वर्ष के बाद से चीज़ों में बदलाव आना शुरू होता हुआ दिखाई दे रहा है, और कहीं ना कहीं जो है पैंतालीसवें वर्ष से भाग्योदय की स्थिति सुंदर अवस्था में यहाँ पे दिख रही है। जीवन में जहाँ घर का सुख होगा, धन का बहुत अच्छा सुख होने वाला है, वहीं आने वाले समय में परिवार का बहुत अच्छा सुख मिलने वाला है। कुछ उपाय हैं, उनको मैं दूंगा, कुछ क्रियाएं हैं, करने की कोशिश करें, बहुत अच्छा रहेगा। क्योंकि यहाँ पे सूर्य, शनि और आचार्य बृहस्पति जी थोड़ा सा जो है अनबैलेंस है और एक नेगेटिव ऊर्जा आपके अंदर यहाँ पे दिखाई दे रही है। इन सब का मैं उपाय विधिवत तरीके से आपकी व्हाट्सएप नंबर पे ऑडियो के माध्यम से लिख करके भेज रहा हूँ। इस वीडियो में बस इतना ही। एक नई वीडियो के साथ पुनः उपस्थित होऊंगा, तब तक के लिए नमस्कार।